Hello my dear student, welcome to MissileClasses. MissileClasses में सभी मेरे डियर स्टूडेंट को बहुत बहुत स्वागत है। तो मेरे डियर स्टूडेंट, हम लोग आज Mock test के छठा क्लास को देखेंगे और जिसमें हम लोग political science के बारे में डिस्कस करेंगे। जी मेरे डियर स्टूडेंट, आज हम लोग 12th क्लास के political science जिसमें हम लोग मोस्ट 26 क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। तो जो जो कैंडिडेट अभी तक subscribe नहीं किया मेरे चैनल को तो subscribe करें, लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा हो सके तो अपने फ्रेंड को इतना शेयर करें मेरे स्टूडेंट, ताकि झारखंड के हर एक कैंडिडेट के पास ये video पहुंचना चाहिए जो political science से रिलेटेड है और class 12 में पढ़ रहे हैं। तो मेरे स्टूडेंट, आज हम लोग political science के video 2 को देखेंगे। पिछला video कोई नहीं देखा है तो MissileClasses के चैनल को subscribe करके वहाँ से जाकर आप देख सकते हैं। आपको जितना भी MissileClasses की ओर से मेरे स्टूडेंट आपको बताया जा रहा है Mock test के लिए जितना क्वेश्चन आपको ऑब्जेक्टिव प्रश्न के लिए बताया जा रहा है उतना कीजिए। मैं विश्वास के साथ कह रहा हूं कि आप लोग अगर उतना कर लिए तो 40 में 40 मार्क्स आएंगे। जी मेरे स्टूडेंट, मैं करंट अफेयर के साथ आप लोगों को हर एक सब्जेक्ट को बताएंगे कि किस प्रकार से क्वेश्चन पूछे गए हैं या किस प्रकार से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो चलिए हम लोग बिना देर किए आज हम लोग देखते हैं political science जो राजनीतिक विज्ञान और video नंबर 2। और अगर देखा जाए तो Mock test का आज छठा क्लास है। तो जिसने जिसने अभी तक 1 से लेकर 5 video नहीं देखा है तो MissileClasses के चैनल को subscribe करके वहां से आप लोग जाकर देख सकते हैं। तो चलिए हम लोग बिना देर किए क्वेश्चन की ओर चलते हैं और आज का पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है। बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट question, कांग्रेस ने गरीबी हटाओ का नारा किस कब अपनाया? मोस्ट इंपॉर्टेंट, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 1967। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। जितना मैं बता रहा हूँ मेरे स्टूडेंट उतना आप लोग कीजिए, यकीन माने मेरे स्टूडेंट इससे एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं आएगा। जब तक एग्जाम नहीं हो रहा है तब तक हम लोग इसी प्रकार हर एक दिन Mock test लगाएंगे। कोई भी सब्जेक्ट का हो, अगर किसी दूसरा सब्जेक्ट के किसी के दूसरे सब्जेक्ट है, किसी का साइकोलॉजी है या फिजियोलॉजी है, तो आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, मैं उनके लिए भी objective question आप लोगों के सामने लाऊंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में नई आर्थिक नीति कब अपनाई गई? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, मैं जितना भी क्वेश्चन बता रहा हूँ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो मैं बता देना चाहता हूँ मेरे स्टूडेंट, इनमें से कोई भी ऑप्शन नहीं है। इसका राइट आंसर हो जाएगा 1996। जी मेरे स्टूडेंट, इसका राइट आंसर होगा 1996। चलिए अगला क्वेश्चन क्यों चलते हैं और अगला प्रश्न है आपके सामने, भारतीय जनसंघ के संस्थापक अध्यक्ष कौन थे? इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए श्यामा प्रसाद मुखर्जी। अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं और अगला प्रश्न है आपके सामने, क्वेश्चन नंबर 4 कहता है, राज्य में पुनर्गठन आयोग की नियुक्ति किस वर्ष हुई थी? अगला इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर Most important question मेरे student, very very important question है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए उन्नीस सौ तिरपन। आप लोग, मुझे उम्मीद है कि मेरे जितना भी डियर स्टूडेंट ये video को देख रहे हैं ईमानदारी के साथ Mock test लगा रहे होंगे और 26 मैंने जितना भी क्वेश्चन में टोटल में आप जितना भी नंबर लाते हैं ईमानदारी के साथ कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। मेरे डियर स्टूडेंट MissileClasses की ओर से एग्जाम से पहले पहले एक बायोडाटा निकाला जाएगा जिसमें सभी कैंडिडेट के नाम होंगे जो जो इस Mock test में अपना नंबर पेश किए हैं। तो मेरे स्टूडेंट उस Mock test के अनुसार जो सबसे ज़्यादा नंबर लाएंगे उनके रैंकिंग के हिसाब से 1 से लेकर 5 तक उन्हें Prize के साथ MissileClasses की ओर से सम्मानित किया जाएगा। जी मेरे स्टूडेंट झारखंड के किसी भी जिले के हो उनके घर तक Prize पहुंचाया जाएगा। तो चलिए हम लोग क्वेश्चन नंबर 5 की ओर चलते हैं और क्वेश्चन नंबर 5 है, योजना आयोग के अध्यक्ष के रूप में कौन कार्य करता है? मोस्ट इंपोर्टेंट question, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी प्रधानमंत्री। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुंदरलाल बहुगुणा किस आंदोलन से संबंधित है? इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी चिपको आंदोलन। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, मंडल कमीशन के सिफारिशों को किसने लागू किया? इसका सही उत्तर हो जाएगा option number D B P Singh. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं और नेक्स्ट प्रश्न है, क्षेत्रीय दलों के विकास का मुख्य कारण क्या है? कांग्रेस में नेतृत्व की कमी, राष्ट्रीय पार्टियों की कमजोरी, क्षेत्रीयता की भावना। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी। जी मेरे स्टूडेंट इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी। चलिए अगला क्वेश्चन को चलते हैं और अगला क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, भारत में प्रथम गैर कांग्रेसी प्रधानमंत्री कौन थे? अटल बिहारी वाजपेयी, मोरारजी देसाई, देवगौड़ा या चौधरी चरण सिंह? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी मोरारजी देसाई। ये मेरे स्टूडेंट्स का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी मोरारजी देसाई। चलिए क्वेश्चन नंबर 10 की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 10 है, भारत में नई आर्थिक नीति कब अपनाई गई? मोस्ट इंपोर्टेंट question, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी 1996। अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं और अगला प्रश्न है आपके सामने क्वेश्चन नंबर 11 कहता है, गुटनिरपेक्षता का अर्थ है। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी विश्व के किसी भी गुट में शामिल ना होना और मौजूद परस्पर विरोधी गुटनिरपेक्ष में सामंजस्य बनाए रखना। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। चलिए क्वेश्चन नंबर 12 की ओर चलते हैं और क्वेश्चन नंबर 12 है, मिखाइल किसने सोवियत संघ में सुधारों की शुरुआत की? मोस्ट इंपोर्टेंट question, इसका सही उत्तर हो जाएगा option number A Mikhail Gorbachev. चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट चलते हैं और क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, सोवियत संघ के विघटन के बाद रूस के राष्ट्रपति कौन थे? मोस्ट इंपोर्टेंट question, इसका सही उत्तर हो जाएगा option number C Boris Yeltsin. चलिए अगला क्वेश्चन को चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 14 है आपके सामने, संयुक्त राज्य अमेरिका 1970 तक किस साम्यवादी देश को संयुक्त राष्ट्र का सदस्य बनने नहीं दिया? Most important question. इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी साम्यवादी चीन को। चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट चलते हैं और नेक्स्ट प्रश्न है आपके सामने, किस उच्च न्यायालय ने इंदिरा गांधी के चुनाव को अवैध करार दिया? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इलाहाबाद उच्च न्यायालय। जी मेरे स्टूडेंट, गांधी जी ने, इंदिरा गांधी ने इलाहाबाद उच्च न्यायालय को चुनाव में अवैध करार दिया था। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं और अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, निम्नलिखित में से किस राजनीतिक दल ने जून 1975 की आपातकाल की घोषणा का समर्थन किया? इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ए भारतीय साम्यवादी दल। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं और क्वेश्चन नंबर 17, गरीबी हटाओ का नारा किस चुनाव में अपना प्रभाव दिखाया? Most important question. उन्नीस सौ सड़सठ के चुनाव, उन्नीस सौ इकहत्तर के, उन्नीस सौ सत्तावन या उन्नीस सौ बासठ? इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी उन्नीस सौ इकहत्तर। चलिए अगला क्वेश्चन को चलते हैं और अगला प्रश्न है, भारत में योजना आयोग के अध्यक्ष कौन थे या कौन होते हैं? मोस्ट इंपोर्टेंट। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी प्रधानमंत्री, मेरे प्यारी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। चलिए अगला क्वेश्चन क्यों चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 19, कांग्रेस भंग पर लोक स्वराज्य संगठन गठित करने का सुझाव किसने किया था? लॉर्ड माउंटबेटन, जयप्रकाश नारायण, महात्मा गांधी या रमेश रॉय? इसका सही उत्तर हो जाएगा option number C Mahatma Gandhi ji ने। चलिए क्वेश्चन नंबर 20 चलते हैं और 20 है, किसने कहा भारत विविधता में एकता का देश है? Most important question. जी मेरे स्टूडेंट, आपको मैं जितना क्वेश्चन मैं बता रहा हूँ, आज हम लोग पॉलिटिकल के Mock test 2 देख रहे हैं और इस प्रकार देखा जाए तो Mock test का आज छठा क्लास है। तो हम लोग इसी प्रकार हर एक दिन मिलेंगे कोई भी सब्जेक्ट के बारे में। तो जिसका भी जो सब्जेक्ट है कमेंट ऑप्शन जरूर बताइएगा, मैं उनके लिए हर एक सब्जेक्ट के लिए Mock test लगाने के लिए क्वेश्चन अपलोड कर दूंगा video. तो मेरे स्टूडेंट आप लोग इसी प्रकार बने रहेंगे। मुझे उम्मीद है कि आप लोग ईमानदारी के साथ मेरे video को देख रहे होंगे और इस video को इतना सारा शेयर करें मेरे स्टूडेंट, ताकि हर एक विद्यार्थी के पास ये video पहुंच जाए जो भी class 12 से रिलेटेड है। तो चलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ऑप्शन नंबर इसका राइट आंसर होगा option number A Mahatma Gandhi. चलिए क्वेश्चन नंबर 21 को चलते हैं और ट्वेंटी, ट्वेंटी वन देखते हैं। 21 यह गलती हो गया मेरे, 21 होगा मेरे स्टूडेंट। तो निम्नलिखित में से कितने खुले द्वार की नीति अपनाई? जी मेरे स्टूडेंट, किसने खुले द्वार की नीति अपनाई? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी चीन। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं और अगला प्रश्न है यह है 22। जी मेरे स्टूडेंट, यह है 22, सोवियत संघ के विभाजन के बाद रूस का प्रथम निर्वाचित राष्ट्रपति कौन था? तो चलिए मेरे स्टूडेंट, ये आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा मेरे स्टूडेंट। मुझे उम्मीद है कि आप लोग इस क्वेश्चन के आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर बताएंगे। मुझे पूरा उम्मीद है मेरे स्टूडेंट कि इसका राइट आंसर जो भी होंगे आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मैं 24 नंबर क्वेश्चन नंबर 22 का आंसर नहीं बता रहा हूँ मेरे स्टूडेंट, आप लोग कमेंट में 24 मत लिखिएगा, आप लोग लिखिएगा 22 का आंसर, जो भी आंसर होगा वो लिखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं और क्वेश्चन नंबर देखते हैं 23। जी मेरे स्टूडेंट, क्वेश्चन नंबर 23 देखते हैं, राष्ट्रपति बनने के लिए न्यूनतम उम्र कितनी होनी चाहिए? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। इसी प्रकार से क्वेश्चन आप लोगों को एग्जाम में पूछे जाएंगे मेरे स्टूडेंट। अगर 40 में 40 नंबर लाना है किसी को, जी मेरे स्टूडेंट, मुझे उम्मीद है कि आप लोग मेरे video को देख रहे होंगे और जितना मैं बता रहा हूँ उतना आप लोग पढ़ रहे होंगे। कोई भी कोचिंग सेंटर हो या कोई भी इंस्टीट्यूट हो मेरे स्टूडेंट, इतना आपको नहीं बताएगा। मैं प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन में बता रहा हूँ कि किस प्रकार से 2016, 17, 18, 19 में पूछे गए हैं। सभी क्वेश्चन को मैं आप लोगों के सामने लेकर आएंगे। तो मेरे स्टूडेंट, आप लोग ईमानदारी के साथ टेस्ट देंगे। तो चलिए क्वेश्चन का पूछ रहा है क्या राष्ट्रपति बनने के लिए न्यूनतम उम्र कितनी होनी चाहिए? तो इसका राष्ट्रपति बनने के लिए न्यूनतम उम्र 35 इयर्स होनी चाहिए। और चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर, भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? मोस्ट इंपोर्टेंट, ये तो हर एक भारतवासी को पता होना चाहिए। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B doctor Rajendra Prasad. मेरे स्टूडेंट, आज हम लोग Mock test का, मैं फिर से बता देना चाहता हूँ मेरे स्टूडेंट कि आज हम लोग Mock test का क्वेश्चन, आज हम लोग Mock test के video नंबर 6 देखें और अगर देखा जाए तो पॉलिटिकल का 2 था जी मेरे स्टूडेंट। और अगर 1 से लेकर 5 तक कोई भी कैंडिडेट मेरे video को नहीं देखे हैं तो वह MissileClasses के चैनल को subscribe करके वहां से देख सकते हैं। आपको इतना सारा ईमानदारी के साथ इतना सारा पढ़ाया जाएगा मेरे स्टूडेंट कि कोई भी ऐसा क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव का ना हो कि मेरे स्टूडेंट कोई भी एग्जाम में, कोई भी एग्जाम हो, प्री टेस्ट हो या फाइनल एनुअल एग्जाम हो कि छूट जाए, सभी क्वेश्चन इसी प्रकार से पूछे जाएंगे, पर आप लोग ईमानदारी के साथ पढ़ेंगे। तो चलिए हम लोग Mock test 7 में मिलते हैं, Mock test 7 में मिलते हैं। तब तक के लिए मेरे स्टूडेंट जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।